हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे कक्षा चार की paryavaran adhyayan की worksheet नंबर 20 और इसमें हमें दिया गया है पाठ नंबर 12 kaise kaise badle ghar, पाठ नंबर 13 pahado se samundar tak और पाठ नंबर 17 nandita mumbai me। तो चलिए शुरू करते हैं कार्यपत्रक को हल करना। प्रश्न नंबर एक, प्यारे बच्चों, समय के साथ साथ हमारे घर बदलते चले गए, चाहे यह दिखने में हो या फिर भवन निर्माण सामग्री में। तो जैसे जैसे समय बदला बच्चों, हमारे घर के आकार और उनके स्वरूप भी बदलते चले गए। प्रश्न नंबर एक का पहला भाग देखिए, अपने दादा दादी या नाना नानी से बात करो और लिखो कि उनके बचपन के घर किन चीज़ों से बने हुए थे। उत्तर लिखते हैं, दादा दादी और नाना नानी के घर मिट्टी के बने थे, फर्श कच्चे थे और गोबर व मिट्टी से लीपे जाते थे। उनके घरों की छत भी मिट्टी की बनी होती थी या घास फूस के छप्पर बने होते थे। तो कुछ समय पहले ऐसे ही घर हुआ करते थे। दूसरा भाग देखिए, क्या उनके घर में शौचालय था? शौचालय का मतलब होता है टॉयलेट। नहीं, उनके घर में शौचालय नहीं था। प्रश्न नंबर दो, पहाड़ों से बड़े शहरों तक आते आते नदी के पानी का रंग बदल जाता है। निम्नलिखित प्रश्नों के बारे में सोचो और उत्तर लिखो। पहला, नदी के पानी का रंग किन स्थानों पर बदल जाता है, क्यों? बच्चों, नदी जब पर्वत से निकलती है तो उसका पानी बहुत साफ होता है, लेकिन जैसे जैसे वो बहते बहते गांव और शहरों की तरफ पहुंचती है तो गांव और शहरों के लोग उसके पानी को गंदा करना शुरू कर देते हैं। गांव में लोग उसमें कपड़े धोते हैं, नहाते हैं, पशुओं को नहलाते हैं और शहरों में उसमें फैक्ट्रियों और नालों का गंदा पानी डाल दिया जाता है, जिससे नदी का रंग बदल जाता है। तो हम उत्तर लिखते हैं, नदी के पानी का रंग शहरों और गांवों में आते ही बदल जाता है, क्योंकि लोग उसमें कपड़े धोते हैं, पशुओं को नहलाते हैं और फैक्ट्रियों का गंदा पानी उसमें डाला जाता है। दूसरा भाग देखिए, अगर आप नदी का पानी पीना चाहो तो उसके किस हिस्से से पियोगे, क्यों? हम नदी का पानी वहाँ से पीना चाहेंगे जहाँ से नदी शुरू होती है, क्योंकि उसी हिस्से में सबसे साफ पानी मिलता है। प्रश्न नंबर तीन, क्या आपने दिल्ली की यमुना नदी या किसी और नदी को नज़दीक से देखा है? निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखें। पहला, पानी साफ था या गंदा? पानी गंदा था। दिल्ली में जब यमुना नदी को देखने जाओगे आप तो आपको उसका पानी गंदा दिखेगा, क्योंकि यहाँ पर फैक्ट्रियों और नालों का गंदा पानी इसमें डाल दिया जाता है। दूसरा, इसके आसपास किस प्रकार के पेड़ उगते हैं? इसके आसपास छोटी-छोटी झाड़ियाँ, कुछ पीपल और बबूल के पेड़ उगते हैं।
प्रश्न नंबर चार, मुंबई एक बड़ा शहर है जहाँ सभी जगह भीड़ दिखती है। अब इसका पहला भाग देखिए, मुंबई जैसे बड़े शहर में इतने सारे लोग क्यों रहते हैं, सोचो और लिखो। बच्चों, मुंबई में कई सारी फैक्ट्रियाँ हैं, उन्हें हिंदी में औद्योगिक इकाइयाँ कहते हैं और मुंबई में ही फिल्म सिटी भी है जहाँ पर फिल्में बनती हैं। दूसरे राज्य के लोग भी मुंबई जाते हैं ताकि वहाँ पर उनको काम मिल सके और इन्हीं कारणों से मुंबई में इतने सारे लोग रहने पहुँच जाते हैं। तो इसका उत्तर लिखते हैं, मुंबई में कई औद्योगिक इकाइयाँ हैं, यहाँ फिल्म सिटी भी है, यहाँ रोज़गार की तलाश में दूसरे राज्यों से भी लोग आते हैं। इन्हीं कारणों से मुंबई शहर में इतने सारे लोग रहते हैं। दूसरा भाग देखिए, वहाँ लोग रोज़ाना किस तरह की परेशानियों का सामना करते हैं, अपने परिवार के सदस्यों से बातचीत करके लिखो। तो बच्चों, वहाँ पर लोगों को महंगाई, पानी व रहने की जगह की कमी और सार्वजनिक वाहनों जैसे बस रेल में भीड़ होना जैसी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। मुंबई एक महंगा शहर है, वहाँ पर एक कमरे में कई कई लोग रहते हैं और बस और रेल में भीड़ भी होती है। प्रश्न नंबर पाँच, नंदिता के मामा और दूसरे लोगों को अपने घर खाली करके दूसरी जगह जाना पड़ रहा है क्योंकि वहाँ एक होटल बनने वाला है। क्या यह सही है? इससे किसको फ़ायदा मिलेगा? सोचो और लिखो। तो बच्चों, अगर किसी को अपनी रहने वाली जगह को छोड़कर किसी और जगह जाना पड़े तो यह सही नहीं होता। उत्तर लिखते हैं, नहीं, यह सही नहीं है। नंदिता के मामा यहाँ बहुत समय से रह रहे थे, उनका कार्यस्थल भी यहाँ से नज़दीक था। इससे होटल बनवाने वालों को फ़ायदा मिलेगा। अब एक क्रियाकलाप दिया गया है। पाँच गिलास या बोतलें लो, आधा चम्मच नमक, चीनी, हल्दी और एक चम्मच साबुन का पानी और खाने वाला तेल, सरसों का तेल, तिल या कोई अन्य तेल लो। सभी गिलास या बोतलों में पानी की बराबर मात्रा भरो। ऊपर दिए गए सभी चीज़ों को अलग-अलग बोतल या गिलास में डालो। अब आपको ऊपर जो चीज़ें दी गई हैं उनको अलग-अलग बोतल या गिलास में डाल देना है। इन सभी चीज़ों को अलग-अलग बोतल या गिलास के पानी में घोलें। अब उन्हें अलग-अलग गिलास या पानी की बोतलों में घोलने की कोशिश करें और आपको ये तालिका फिर पूरी करनी है। तो चीज़ें हैं जैसे नमक पानी में घुला और पानी का रंग नहीं बदला, चीनी पानी में घुल तो गई लेकिन पानी का रंग नहीं बदला, हल्दी पानी में नहीं घुली लेकिन पानी का रंग बदल गया, साबुन का पानी पानी में घुला और पानी का रंग बदल भी गया, तेल पानी में नहीं घुला और पानी का रंग नहीं बदला। तो बच्चों, ये हमारी worksheet कंप्लीट हो गई है। अन्य विषयों की worksheet के आंसर के लिए आप हमारे चैनल Padho India को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।